दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edu Bagicha. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है विटामिन से संबंधित, और उसके बारे में हम लोग जानेंगे कि ये विटामिन आखिर है क्या, इसका यूज़ हमारे बॉडी में किस तरह से है और इसकी कमी से क्या होता है, और इसके सोर्स भी जानेंगे, इसके कुछ साइंटिफिक नेम्स वगैरह हैं उसका सबको हम लोग कवर करेंगे इसमें। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कि ये विटामिन है क्या। तो देखिए, nutrients elements are called vitamin. ये जो न्यूट्रिएंट्स एलिमेंट्स हैं यानी कि पोषक तत्वों को हम विटामिन कहेंगे, ठीक है। तो ये पोषक तत्वों को हम विटामिन कहेंगे जिसके चलते हमारे शरीर का पोषण होता है, ठीक है, जिससे कि हम हिष्ट पुष्ट और सुदृढ़ दिखते हैं। <clears throat> इसके खोजकर्ता कौन थे? सबसे पहले किस किन्होंने इसकी पता लगाई कि ये आखिर ये विटामिन है क्या? तो सबसे पहले फंक महोदय ने, एक वैज्ञानिक का नाम है फंक, जो 1900 ईस्वी में इस विटामिन के को खोजे थे कि आखिर विटामिन भी एक सब्सटेंस होता है जो हमारे बॉडी को चलाने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आगे जब देखें तो ये विटामिन कई तरह के होते हैं, mainly vitamin A, vitamin B, vitamin C, D, E और के, इस तरह से होते हैं। लेकिन इसमें जो बी है ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, यानी इसमें बी कॉम्प्लेक्स आप लोग मार्केट में सुने होंगे ना, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है मेडिसिन वगैरह में, तो विटामिन बी का बहुत सारा कॉम्प्लेक्स है। बाकी देखते हैं तो ये जो इसको दो भागों में बांटा जाता है, पहला जल में घुलनशील, ठीक है, और दूसरा फैट में घुलनशील यानी वसा में। तो जल में घुलनशील कौन कौन सा होगा? बी और सी, यही दो ही होगा जो जल में घुलनशील होगा, ठीक है। और बाकी वसा में घुलनशील जो होगा वो ए, डी, ई और के होगा। तो इसको याद करने के लिए हम कीड़ा याद करेंगे। देखिए कीड़ा को देखिए कैसे याद करेंगे, के ई डी ए, कीड़ा हो गया, तो इसी को उल्टा करेंगे के ई डी ए। एक ऐसा ट्रिक से याद रखेंगे, कीड़ा, कीड़ा यानी कि के ई डी ए, ये किस चीज़ में घुलनशील है? तो वसा में, यानी फैट में घुलनशील होता है कीड़ा। क्लियर। ये जल में घुलनशील है बी और सी, ठीक है। तो जल में घुलनशील जो होता है वो हमारे बॉडी में अगर ज़्यादा हो जाए, इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाए तो वो बॉडी से निकल सकता है। क्योंकि वाटर में घुलनशील है, हमारे बॉडी में वाटर पता ही है सेवेंटी परसेंट लगभग वाटर होता है, तो उसमें क्या होता है, उस वाटर में घुलकर यूरिन के रास्ते ये बाहर निकल जाता है। लेकिन जो चीज़ वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है, वो इसकी मात्रा अगर ज़्यादा हो जाए तो ये बॉडी से निकलता नहीं है, बल्कि वहाँ पे लीवर में जाकर ये जमा हो जाता है।
जो कि आगे चलकर हमको नुकसान करता है, ठीक है। हाँ, तो अब हम देखेंगे कि ये जो है विटामिन्स के नेम है, इसके साइंटिफिक नेम है, इससे होने वाले डिजीज हैं और इसके क्या-क्या सोर्स हैं उसके बारे में हम समझेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले ये Vitamin A है। इस Vitamin A को पहले जान जाएं कि इसको प्रतिरक्षी विटामिन कहेंगे। अब प्रतिरक्षी विटामिन क्यों कहेंगे? क्योंकि यह हमारे शरीर में बाहर से जो अटैक करने वाले रोग हैं, जो जीवाणु बैक्टीरिया वगैरह वायरस वगैरह हैं, उनसे ये लड़ने का काम करता है, ठीक है। तो इसलिए इसको प्रतिरक्षी विटामिन कहेंगे, ठीक है। इसके साइंटिफिक नेम देखिए, Retinol होता है इसका साइंटिफिक नेम, क्योंकि Vitamin A जो है इसकी कमी से होने वाला डिजीज है Night blindness. Night blindness का को रतौंधी कहते हैं। इसका लक्षण क्या है? रतौंधी वाले लोगों को कम प्रकाश में नहीं दिखाई देता है, ठीक है। तो ये रतौंधी हो गया। तो ये Night blindness चूँकि आँख से संबंधित है, तो आँख में सबसे मेन चीज़ क्या होता है? रेटिना। तो उस रेटिना से रिलेट करके याद रखेंगे Retinol. इसका साइंटिफिक नेम क्या हो गया? Retinol. क्लियर? Night blindness उससे होने वाले रोग हो गए। अब इसके सोर्स के बारे में देखते हैं तो ये पीले फलों में ज़्यादा पाया जाता है। पीले फल जैसे पपीता हो गया, गाजर हो गया, इस तरह से ये पीले फल हो गए। गोल्डन राइस, एक गोल्डन राइस एक चावल होता है जो हल्का गोल्डन कलर का होता है, उस गोल्डन राइस में ये Vitamin A बहुत ज़्यादा पाया जाता है। साथ ही अगर फिश का यकृत का बात करें, फिश के लीवर का, तो क्वेश्चन पूछता है कभी-कभी कि फिश के लीवर में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो वहाँ पे Vitamin A पाया जाता है। जबकि ओनली फिश की बात करें तो वो डी में होगा, ठीक है। लेकिन फिश के लीवर की बात हो जाए, फिश के यकृत के तेल की बात हो जाए, तो वहाँ Vitamin A हो जाएगा। आइए समझते हैं अब Vitamin B के बारे में। क्योंकि विटामिन बी देखिए ये बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स है इसका, तो इसके दो, उसको दो भागों में हम देखेंगे। पहले तो सिंपल विटामिन बी देख देते हैं, फिर नेक्स्ट पार्ट में इसके कॉम्प्लेक्स को देखेंगे। तो विटामिन बी के जो साइंटिफिक नेम है उसको कहेंगे Thaimin, ठीक है। अब इससे होने वाला डिजीज है उसको Beri-Beri कहेंगे। Beri-Beri जो है स्किन रिलेटेड डिजीज है, जिससे कि स्किन से संबंधित बीमारियां होती है इसमें, ठीक है। तो ये Beri-Beri हो गए। इसके अगर सोर्स अगर हम देखें तो ये ग्रीन वेजिटेबल में यानी हरी पत्तीदार सब्जियां में मिलती है, और चावल का ऊपरी भाग, चावल, एक पॉलिश वाला चावल आजकल आ रहा है, लेकिन जो पहले चावल मोटा मोटा होता था उसको, उसका एक परत छील करके उसके बाद पॉलिश करके आता है। तो जो पहले वाला ओरिजिनल चावल होता है ना, उसी चावल के ऊपरी भाग में ये सबसे अधिक मिलता है विटामिन बी। ठीक है, बात करें विटामिन सी की, तो इसका साइंटिफिक नेम होता है Scurbic acid. ठीक है, और इससे जो डिजीज होता है Scurvy होता है। Scurvy क्या क्या होता है, Scurvy समझ लेते हैं। Scurvy ये जो है चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ जाना, मसूड़ों का सूज जाना, दांतों से खून आना, इस मसूड़ों से खून आना, ये सब चीज़ें जो बीमारियां होती है, बाल झड़ जाना, बाल का पकना, ये सब विटामिन सी में आएगा। विटामिन सी की कमी से होने वाले रोग हैं। और इसकी बात करें कि सबसे अधिक किस चीज़ में ये मात्रा पाया जाता है, तो खट्टे फलों में पाया जाएगा। मेन सोर्स की बात करें तो आंवला हो जाएगा, नींबू हो जाएगा। ठीक है, एक और इम्पॉर्टेंट बात करें इसके बारे में कि ये बॉडी में स्टोर नहीं हो पाता है। स्टोर नहीं हो पाने का मतलब ये है कि जैसे अगर हम मान लेते हैं कि अभी आंवला खाएं, तो आंवला जब तक वो हमारे पेट में रहेगा तब तक वो है कि विटामिन सी हमारे बॉडी के अंदर काम कर रहा है, लेकिन जैसे वो पच जाएगा उसका काम ख़त्म। जैसे नींबू का कोई अगर शरबत पीते हैं आप लोग, तो नींबू का शरबत जब पिएंगे तब विटामिन सी अंदर जाएगा, लेकिन जैसे ही उसको यूरिनेशन द्वारा बाहर निकाल दिया जाएगा तो विटामिन सी ख़त्म। ठीक है, यानी कि ये स्टोर नहीं हो पाता है। लेकिन एक और इम्पोर्टेंट काम है इसका, यह किसी कटे हुए या घाव को समझिए कि ये घाव को भरने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी कि अगर इसको हम लोग कंपेयर करें किसी डायबिटीज़ पेशेंट से, तो जिसमें मान लीजिए विटामिन सी कम है, विटामिन सी जो है कम है, उसमें डायबिटीज़ अधिक है। यानी डायबिटीज़ अधिक होता है तो भी घाव नहीं भरता है, और यहाँ विटामिन सी कम हो जाएगा तो भी घाव नहीं भरेगा। ठीक है, आइए बात करते हैं विटामिन डी के बारे में, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। ये एकमात्र विटामिन है जो कि हार्मोन का रूप है। क्वेश्चन बहुत सारे रेलवेज वगैरह में बहुत पूछता है, बीएसएससी में भी पूछा था एक बार कि ये विटामिन डी जो है, ठीक है, कौन सा विटामिन है जो हार्मोन का रूप है? तो अकेला और सिर्फ एक विटामिन है जो हार्मोन का रूप है, ये विटामिन डी। इसको सनशाइन विटामिन भी कहते हैं। सनशाइन विटामिन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सूर्य के प्रकाश से ये हमें प्राप्त होती है। ठीक है, और इसको Calsipherol कहते हैं। क्या कहते हैं? Calsipherol इसका साइंटिफिक नेम है। जबकि इससे होने वाले डिजीज की बात करें तो वो Rickets होता है, Rickets. अब ये Rickets होता क्या है? तो Rickets जो है हड्डियों का टेढ़ा हो जाना Rickets कहलाता है। देखे होंगे आप किसी किसी बच्चे लोगों को जो कि मतलब आ, अच्छा से उन लोगों को ट्रीटमेंट नहीं किया जाता है, शुरुआती दौर से उसको अगर डॉक्टर से सलाह लेकर नहीं किया जाता है तो उसके हड्डियाँ वड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं, मतलब अजीब ही शेप हो जाता है। तो वैसे कंडीशन में वो, वो जो बच्चा होता है वो Rickets से ग्रसित होता है। सूर्य का प्रकाश इसका मेन सोर्स है और मछली से भी ये विटामिन डी मिलता है, ठीक है। मछली खाने से विटामिन डी मिलता है, सूर्य का प्रकाश इसका मेन सोर्स है, ठीक है। आगे आते हैं विटामिन ई के बारे में देखते हैं। विटामिन ई जो है इसको Tocopherol कहते हैं। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? Tocopherol. और इससे कौन सा डिजीज होता है? तो इससे होता है Hepotantaly. Hepotantaly को अगर हम समझें तो ये दो तरह का होता है, एक मेल में होगा एक फीमेल में होगा। तो मेल में होता है उसको कहेंगे नपुंसक, यानी नपुंसकता, और फीमेल में जो होता है वो बांझपन होता है। यानी कि अगर हम ऐसे बात करें तो इसका मतलब हुआ कि जनन शक्ति का कम पड़ जाना, यानी विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति कम हो जाती है, ठीक है। तो उसको मेल में भी होगा, जिस मेल में जनन शक्ति कम हो जाएगी उसको नपुंसक कहेंगे, और जिस फीमेल में ये चीज़ कम हो जाती है तो उसको बाज कहा जाता है या बाजपन कहा जाता है। इसके अगर सोर्स की बात करें तो ये अंकुरित अनाज में बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है। अंकुरित अनाज जैसे चना हो गया, मूंग हो गया, ये सबको क्या किया जाता है, पानी में उसको फुला करके फिर एक आध दो दिन के बाद अंकुरित हो जाता है तब खाया जाता है, उससे विटामिन ई बहुत ज़्यादा मिलता है। लेकिन ये स्वतः उत्पादित भी होते हैं, बॉडी में ये स्वतः उत्पादित भी होते हैं, खुद से जनरेट भी कर लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी एक स्टार वाला पॉइंट है, इसको याद रखने की ज़रूरत है कि यह स्वतः उत्पादित होता है। उसके बाद देखेंगे विटामिन के के बारे में। ये के के बारे में देखेंगे, इसको, इसका जो साइंटिफिक नेम है होता है Philoquinon. इसका साइंटिफिक नेम होता है Philoquinon. और इसकी डिजीज़ की बात करें तो ये Hemophilia होता है। Hemophilia जो ध्यान रखिएगा, Hemophilia एक जेनेटिक डिजीज है। एक क्या है, एक जेनेटिक डिजीज है जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी, जैसे कि डायबिटीज है तो डायबिटीज भी एक पीढ़ी दर पीढ़ी वाली बीमारी है, ठीक वैसे ही Hemophilia जो है वो भी एक पीढ़ी दर पीढ़ी, यानी दादा को है तो पापा को होगा, फिर उसके बेटे को होगा, फिर बेटे को होगा, इस तरह से एक पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहता है, ठीक है। ये किस चीज़ में अगर सबसे ज़्यादा पाया जाता है तो ये सबसे ज़्यादा ग्रीन वेजिटे ग्रीन वेज में पाया जाता है, ठीक है। यानी ग्रीन वेजिटेबल की बात करें, यानी हरी साग सब सब्जियां, पत्तीदार साग सब्जियां, ये सब में ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो ओवरऑल हम विटामिन समझ गए, विटामिन के नेम देख लिए, उसके साइंटिफिक नेम देख लिए, उसके डिजीज़ देख लिए और उसके सोर्स देख लिए, ठीक है। अब हम इस साइंटिफिक नेम को, यानी इस विटामिन के जो साइंटिफिक नेम है उसको याद कैसे रखेंगे। पढ़ने के लिए पढ़ लिए, समझ भी लिए, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमेशा हमको याद कैसे रहेगा। तो उस याद करने के लिए हम एक ट्रिक का सहारा लेंगे। अब ये देखते हैं वो ट्रिक क्या है। ट्रिक देखिए, एक बहुत ही मतलब एक टॉफ़ी है, समझिए एक टॉफ़ी, जैसे आप लोग टॉफ़ी खरीद के खाते हैं ना, वैसे ही एक टॉफ़ी है। तो समझिए कि हमने you toffee दिया, आपने खाया और याद हो गया। तो चलिए इस टॉफ़ी के बारे में जानेंगे कि भाई ये टॉफ़ी आखिर मिलेगा कहाँ और ये टॉफ़ी का नाम क्या है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये टॉफ़ी सिर्फ edu Bagicha के चैनल पे मिलेगा। आइए देखते हैं ये टॉफ़ी है क्या। इस टॉफ़ी का नाम है रथ एक टॉफ़ी, ठीक है, रथ एक टॉफ़ी नाम है। अब देखिए कैसे ये रथ एक टॉफ़ी नामक टॉफ़ी को खाने से ये सारे नाम कैसे याद हो जाते हैं, देखते हैं। अगर र से देखें तो देखिए तो ये Retinol हो जाएगा, थ से अगर देखा जाए तो ये Thaimin हो जाएगा, ए से देखा जाए तो Scurbic acid हो जाएगा, क की बात करें तो यहाँ से Calsipherol हो जाएगा, ट की बात करें तो देखिए Tocopherol हो जाएगा, और फी से क्या हो जाएगा, Philoquinon, Philoquinon. अब यहाँ देखते हैं, आइए समझते हैं। रथ एक टॉफ़ी, ऐसे याद रखेंगे, र थ एक टॉफ़ी, छः अक्षर का है। हमारा विटामिन कितना था, ए बी सी डी ई और के, छः था, याद रखिए। र से Retinol सबसे पहले वाला, ए वाला हो गया Retinol, थ से हो गया Thaimin यानी विटामिन बी वाला हो गया, ए से हो गया Scurbic acid यानी विटामिन सी वाला हो गया, क से हो गया Calsipherol यानी विटामिन डी का हो गया, ट से हो गया Tocopherol यानी विटामिन E का हो गया, और फी से हो गया Philoquinon यानी विटामिन K का हो गया। तो देखिए, तो ए बी सी डी ई और के कैसे टॉफ़ी खाते हैं हमको सब याद हो गया। र से ऐसे याद रख लेंगे, र से Retinol, ठीक है, र थ, थ से Thaimin, ए से Scurbic acid, क से Calsipherol, ट से Tocopherol और फी से Philoquinon. रथ एक टॉफ़ी, समझ गए। तो आइए देखिए, ये टॉफ़ी खाइए और सिर्फ अकेले नहीं खाना है, दोस्तों को भी खिलाइए और उनसे भी बोलिए कि वो भी अपने दोस्तों को खिलाएं। यानी कहने का मतलब है कि इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों में सब्सक्राइब कीजिए और आनंद लीजिए। धन्यवाद।